प्रस्तुत है SANKALP उपन्यासिका का EPISODE 16। लेखक हैं Ravi Ranjan Goswami, आवाज सिद्धि की है। सुभद्रा का विवाह तय हुए एक वर्ष के लगभग बीत गया था। विवाह का मुहूर्त इस साल गर्मियों में 15 जून का निकला था। सुभद्रा की ससुराल उरी थी, जो अधिक दूर न थी, लेकिन सुभद्रा को लग रहा था वह बहुत दूर जा रही थी, क्योंकि मैके आना जाना लड़की की मर्जी से हो जरूरी नहीं। सुभद्रा का वर चंदू परचून की दुकान खोले था, देखने में अच्छा था, इस बात से वह संतुष्ट थी। विवाह के तीन चार रोज पहले से पूरा गांव विवाह की तैयारियों में व्यस्त था। हर व्यक्ति इस प्रकार तैयारियों में संलग्न था जैसे उसकी बहन या बेटी की ही शादी हो। श्याम को बारात के स्वागत और ठहरने की व्यवस्था की देखरेख सौंपी गई थी। लाली ने सुभद्रा के कपड़ों साज सिंगार की जिम्मेदारी संभाली थी। लाली के पिता ने घराती और बाराती सभी के भोजन की व्यवस्था संभाली हुई थी। इसके लिए सुभद्रा के घर के आंगन में ही बड़े चूल्हे, दो तीन बड़े मिट्टी के चूल्हे बनाकर बड़े बड़े बर्तनों में भोजन पकाया जाता था। इस कार्य में अड़ोस पड़ोस की स्त्रियां उसकी मदद करती थी। आखिर वह दिन भी आ गया जब घोड़ी पर चढ़कर चंदू बारात सहित सुभद्रा के घर आया और सात फेरे लेकर विवाह संपन्न हुआ। विवाह की सारी रस्में रात में हुई थीं। सुबह से विदाई की तैयारी थी। सुभद्रा बेचैन थी। उसने श्याम को बुला भेजा। श्याम उसके भाई जैसा था, अतः उसने निसंकोच उसे कमरे में बुलाकर एकांत में बात की। उसने श्याम से कहा, तुम्हें एक खास बात बताने के लिए बुलाया है। श्याम ने कहा, बताओ क्या बात है। सुभद्रा ने डडबाई आंखों से श्याम को देखते हुए कहा, तुमने देश आजाद होने पर ही विवाह करने की शपथ ली है ना? श्याम ने कहा, हाँ, मगर तू इतनी परेशान क्यों है? सुभद्रा ने कहा, मेरी जान से प्यारी सहेली ने तुम्हारी ही तरह देश आजाद होने तक शादी न करने की ठानी है। श्याम ने अनुमान लगाते हुए पूछा, किसने? क्या लाली ने? सुभद्रा ने कहा, हाँ। श्याम के मुंह से निकला, ओ। सुभद्रा ने कहा, तुम्हें पता भी नहीं। उस पगली ने ये भी निश्चय किया है कि तब वह तुमसे ब्याह करेगी, तभी लाली वहां आ गई। उसने श्याम को नमस्ते किया और सुभद्रा से बोली, सब लोग दरवाजे पर तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, चलो। सुभद्रा श्याम के गले लगकर सुबकते हुए बोली, धीरे से बोली, भैया इसे संभाल लेना। फिर सुभद्रा और लाली गले मिलकर रोने लगी। तभी सुभद्रा के पिता की आवाज आई, कोई सुभद्रा को बुलाओ, विदाई का मुहूर्त बीता जा रहा है। ली सुभद्रा का हाथ पकड़कर बाहर ले गई। श्याम भी पीछे पीछे बाहर आ गया। परिवार के सभी लोगों से भेंट कर अश्रुपूरित आंखों के साथ सुभद्रा की विदाई हो गई। वह अपने वर और बरातियों के साथ बस में बैठकर अपनी ससुराल चली गई। अपनी अनुपस्थिति की रिक्तता छोड़ गई। गांव की उदासी जाते जाते एक दो दिवस लगे।